देखिए, ये कोई ऐसा विषय नहीं है इसके ऊपर कमेंटबाजी किया जाए, मगर हाँ ये ऐसा विषय ज़रूर है जिस जो एक चिंता का विषय है, क्योंकि ये एक तरह से तरीके से मानव अधिकार का हनन करने की बात है। ये देश का हमारा जुडिशियल सिस्टम भी ये बात कहता है और हमारा लोकतंत्र भी ये बात कहता है कि अगर किसी कोई भी न्यायिक हिरासत में अगर है और उसके माता या पिता या परिवार के किसी सदस्य का स्वास्थ्य भी ज़्यादा ख़राब हो या यहाँ तो दादी का इंतकाल ही हो गया है, उसमें उनके बेटे को उनके पास आ कर के उनकी मिट्टी देने का या उन जब वो बीमार थी तो उनकी खिदमत करने के लिए उनको नहीं आने देना, ये अपने आप में ये बात शो करता है कि किस तरीके से इस देश में जो आज का माहौल है उस माहौल को मद्देनज़र रखते हुए लोगों के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है। और उसी के साथ साथ ये एक प्रश्न चिन्ह उठता है कि क्या ऐसे ही अगर स्थिति बनी रही तो इस देश में आने वाले समय में क्या होगा? क्या लोग अपने माता-पिता के खिदमत के लिए या अपने माता-पिता के देहांत होने पर उनकी मिट्टी में शरीक या उनको दाह संस्कार करने के लिए भी सरकार से परमिशन जब मांगी जाएगी तो सरकार उस पर सौतेला व्यवहार करेगी? ऐसे तो बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो सत्ता पक्ष की पार्टी के हैं, जो छोटी सी छोटी घटनाएँ होती हैं और इधर से उधर रहते हैं, कहीं तो उनको पेरोल मिल जाती है, लंबी लंबी बड़ी बड़ी पेरोल मिल जाती है, वो बाहर निकलते हैं, घूमते हैं, काम कोई और बताते हैं पेरोल का और उसके बाद करते कुछ और हैं। मगर हमने तो सिर्फ और सिर्फ एक बात यही रखी थी कि हमें सिर्फ इतनी देर के लिए छुट्टी कर दी जाए कि हम अपनी दादी का पापा आकर उनकी मिट्टी दे सके और वापस चले जाएं। ये लॉजिक्स पे तो ये सरकार चलती नहीं है ना। अगर लॉजिक्स पे चलती होती तो आज देश की ये हालत थोड़ी होती। ये तो सीधे सीधे तानाशाही है कि लॉजिक की कोई बात नहीं, बस तानाशाही ये है कि देश की सर्वोच्च कुर्सी पर बैठे हुए व्यक्ति इस जनपद में कदम रख रहे थे, इसलिए इस जनपद को सील कर दिया गया था।
अंतिम वक्त।
तेईस तारीख से मैं दादी के साथ हूँ और उनकी तबीयत अट्ठारह तारीख से ख़राब हुई थी और लगातार जब वो थोड़े से भी होश में आती थी तो अपने पांचों बच्चों को जब अपने सामने देखती थी तो यही एक लफ्ज़, पापा उनके सबसे छोटे बेटे और, और सबसे ज़्यादा उनके चहीते भी थे, तो एक उसके तरह से वो करती थी, मुख्तार नहीं आए, तो एक, एक उनकी आंखों में वो, अब मैं आपको बयान नहीं कर सकता कि उनकी आंखों में उनको ढूंढने के लिए क्या बातें थीं, मगर आखिरी दम तक के उन कर नहीं पाए। इसका अफसोस भी है और लोग भी देख रहे हैं और ऊपर वाला भी देख रहा है, इंसाफ ज़रूर मिलेगा।
अब्बास।